नमस्ते, मेरा नाम प्रतीक्षा है और आप देख रहे हैं The Lallantop. Social media पर IAS IPS अधिकारियों के हैंडल और पेज काफ़ी पॉपुलर हैं। लोग कभी उनसे काम की चिरौरी करते दिखते हैं तो कभी टिप्स मांगते दिखते हैं। कोरोना काल में कई अधिकारी अपने Social Media हैंडल के जरिए जागरूकता फैलाने का अच्छा काम करते भी दिखे। लेकिन गृहमंत्री amit shah ने 1 जुलाई को ट्रेनी IPS अधिकारियों को Social Media से दूर रहने की सलाह दे डाली। उन्होंने कहा कि Social Media पर वक्त बर्बाद होता है और काम नहीं हो पाता। गृह मंत्री ने सलाह तो दे दी, लेकिन सवाल ये उठता है कि क्या IAS IPS अधिकारियों के लिए इसे लेकर कोई नियम कायदा भी है? अगर है तो वो क्या कहता है, आइए जानते हैं। पहले ये जानिए कि home minister ने कहा क्या। amit shah ने पुलिस अधिकारियों को Social Media के इस्तेमाल को लेकर कई सीख दी। उन्होंने कहा, ऑल इंडिया सर्विस और खासकर IPS अधिकारियों को पब्लिसिटी और खासकर Social Media से बचना चाहिए। पब्लिसिटी की भूख काम में बाधा पैदा करती है। हालांकि वर्तमान समय में Social Media से बचना मुश्किल है, लेकिन फिर भी पुलिस अधिकारियों को इससे दूर रहकर अपने काम पर फोकस करना चाहिए। आप सभी को पुलिस अकादमी छोड़ने से पहले एक डायरी में नोट्स बनाने चाहिए। उसमें लिखना चाहिए कि आज उन्होंने जो काम किया वो सिर्फ पब्लिसिटी के लिए था। मेन बात यह कि पुलिस अधिकारी काम पर फोकस करें, दिखावे पर न जाएं। हमने home minister के कमेंट पर झारखंड में तैनात एक सीनियर पुलिस अधिकारी से प्रतिक्रिया ली। उनका कहना है, मेरे हिसाब से home minister रोज के सोशल गुड वर्क के लिए Social Media पर डाले जाने वाली पोस्ट की तरफ इशारा कर रहे थे। कुछ पुलिस अधिकारी अपने पर्सनल हैंडल से भी ये काम करते हैं। वो शायद ऐसे अधिकारियों को ही संदेश देना चाह रहे होंगे। अब आते हैं नियम पर। क्या कहता है डिपार्टमेंट का नियम? भारत में सिविल सर्विसेज मतलब IAS, IPS, IFS आदि department of personnel and training के अंतर्गत आती हैं। किसी अधिकारी को काम कैसे करना है, किन बातों का ध्यान रखना है, क्या कतई नहीं करना है, ये सारे नियम डिपार्टमेंट बनाता है। इसमें फिलहाल Social Media के इस्तेमाल को लेकर किसी भी तरह के नियम कायदे का जिक्र नहीं है। वहां पर सिर्फ कनेक्शन विद प्रेस और अदर मीडिया के नियम का जिक्र है। इसमें प्रेस और दूसरे मीडिया को लेकर नियम बताया गया है, जो कहता है किसी भी सरकारी कर्मचारी को किसी अखबार, मैगजीन या वेबसाइट से बिना पूर्व अनुमति के किसी भी तरह का जुड़ाव नहीं रखना चाहिए। अनुमति मिलने के बाद जो भी जानकारी दी जाएगी उसे अपने विचार न बताकर सरकार का पक्ष कहा जाए। गुजरात काडर के एक IPS अधिकारी ने इस बारे में हमें बताया, भले ही कहीं भी सीधे तौर पर Social Media पर बर्ताव को लेकर कोई जिक्र नहीं है, फिर भी इसे सामान्य बर्ताव के नियम में शामिल मानना चाहिए। मिसाल के तौर पर शालीन व्यवहार, राजनीतिक निष्पक्षता और आधिकारिक गोपनीयता जैसे नियमों का पालन Social Media पर करने की उम्मीद भी रखी जाती है। Home minister भले ही पुलिस अधिकारियों को Social Media से दूर रहने की सलाह दे रहे हों, लेकिन सरकार का दूसरा मंत्रालय इसे बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल करने के टिप्स दे रहा है। भारत सरकार की Ministry of Communication and Information Technology ने बाकायदा Social Media को लेकर गाइडलाइंस जारी की हैं। इनमें साफ कहा गया है कि सरकार को Social Media पर ज्यादा से ज्यादा एक्टिव रहना चाहिए। इसके लिए अधिकारी Social Media के अकाउंट बनाएं और उन पर लगातार एक्टिव रहें। इसमें पोस्ट करते वक्त हर प्लेटफॉर्म के हिसाब से ध्यान रखने वाली बातों का भी जिक्र है। ये अपने आप में Social Media के इस्तेमाल को करने की हैंडबुक है। मिसाल के तौर पर इसमें लिखा है, हर विभाग को अपने बारे में जानकारी देने, फीडबैक लेने के लिए Social Media के कई प्लेटफॉर्म्स पर मौजूद रहना चाहिए। जो भी अकाउंट Social Media पर बनाया जाए उनमें स्पष्ट तौर पर लिखा जाए कि ये किस पद के अधिकारी का अकाउंट है। Social Media अकाउंट को एक्टिव रखा जाए, उस पर आने वाले सवालों और रिएक्शंस पर नजर रखी जाए। विभाग का कोई भी कर्मचारी पर्सनल कैपेसिटी में कमेंट करने के लिए आज़ाद है, लेकिन जब भी वो ऐसा करें तो बताएं कि वो किस अथॉरिटी से कमेंट कर रहे हैं। साफ साफ अपना पद और पोस्टिंग की जगह बताएं, किसी भी तरह से ये आधिकारिक बयान ना लगे। The Lallantop को इस दौरान एक राज्य का ऐसा आदेश मिला जिसमें पुलिस विभाग ने अपने हर अधिकारी को Social Media पर अकाउंट बनाने का निर्देश दिया है। यह आदेश पिछले महीने ही राज्य के एडीजी ने जारी किया है। इसमें कहा गया है कि पुलिस विभाग के सभी अधिकारी कर्मचारी Social Media पर अकाउंट बनाकर राज्य के बड़े अधिकारियों को फॉलो करें। इसे बेहतर कोऑर्डिनेशन और समझ पैदा करने के लिए किया गया है। Social Media और टाइम की बर्बादी को लेकर हमने कई राज्यों के पुलिस अधिकारियों से बात की। सभी ने नाम ना बताने की शर्त पर हमें बताया कि Social Media के अपने फायदे और नुकसान हैं। गुजरात काडर ने एक पुलिस अधिकारी ने कहा, पर्सनल पब्लिसिटी के लिए हमारे पास वक्त नहीं होता। हो सकता है कुछ सिविल सर्वेंट Social Media पर ऐसा करते दिखते हों, लेकिन ज़्यादातर अपने ऑफिशियल हैंडल से ही एक्टिव दिखते हैं। Social Media का अपना फ़ायदा ये है कि कई बार तेज़ी से जानकारी लोगों तक पहुंचती है। इससे बहुत से लोगों को फ़ायदा भी होता है। मिसाल के तौर पर ट्रैफिक या किसी दुर्घटना की स्थिति में रियल टाइम अपडेट्स उपलब्ध कराए जा पाते हैं। इसे मात्र पब्लिसिटी नहीं कहा जा सकता। राजस्थान काडर के एक IAS अधिकारी ने बताया, विभाग का अपना हैंडल होता है, वो अपनी तरह से जानकारी उपलब्ध कराता है। मेरा अपना हैंडल एक भारतीय नागरिक के तौर पर है, उसे इस्तेमाल करने की मुझ पर कोई रोक नहीं है। मैं उस पर अपने दोस्तों से बात करता हूं या फिर कई बार रोचक जानकारियां शेयर करता हूं। हजारों लोग इस वजह से मुझसे जुड़े रहते हैं। कई लोग टिप्स भी मांगते हैं, वो देने में भी कोई हर्ज नहीं है। जब तक हम एक गंभीर सिविल सर्वेंट के तौर पर किसी Social Media प्लेटफॉर्म पर हैं, तब तक इसे इस्तेमाल करने में कोई हर्ज नहीं है। हालांकि झारखंड में तैनात एक पुलिस अधिकारी ने कुछ केसेस में अतिवादिता की बात मानी। उन्होंने कहा, कई अधिकारी हैं जो कई बार Social Media के इस्तेमाल की सीमा भूल जाते हैं। वे अपने हर मोमेंट को Social Media पर शेयर करने की फिराक में रहते हैं। एक सिविल सर्वेंट तो ऐसे हैं जो अपने हर छापे का वीडियो बनाते हैं और उसे यूट्यूब पर अपलोड करते हैं। वो काफ़ी पॉपुलर भी हैं। मुझे लगता है कि अगर फोकस पॉपुलर होने पर होगा तो काम का हर्जा जरूर होगा। हम एक सिविल सर्वेंट की हैसियत से जो करते हैं वो हमारी नौकरी का हिस्सा है। हम वो कैसे करते हैं इसका प्रचार करने का कोई मतलब नहीं है। महत्वपूर्ण काम है ना उसे करने वाला। तो इस बार जब भी आप Social Media पर जाएं और आपको किसी IAS या IPS officer की प्रोफाइल दिखे या उनके पोस्ट दिखे, तो उनके किए काम पर के हिसाब से उसका आकलन करें, उनकी पॉपुलैरिटी या सिर्फ उनके पोस्ट के आधार पर ना करें। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। ये जानकारी आपके लिए लाए थे मेरे साथी अमित मिश्रा। मेरा नाम प्रतीक्षा है। अपना ख्याल रखें। शुक्रिया।